नमस्कार, CNEWS BHARAT में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। इन दिनों पूरे देश में सिर्फ एक ही मुद्दा जोरों शोरों से चल रहा है और वो है पेपर लीक का। जी हां, पेपर लीक का मुद्दा देश में एक गंभीर समस्या बनकर उभरा है। बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है। एक के बाद एक लीक होती परीक्षाओं के चलते देश भर में छात्रों और अभिभावकों का गुस्सा उबाल ले रहा है। सवाल उठ रहा है कि कैसी प्रशासनिक व्यवस्था है जो पेपर को लीक होने से नहीं रोक पा रही है। इन्हीं सबको लेकर मोदी सरकार पर सवाल उठने लगे हैं। वहीं अब केंद्र सरकार ने NEET और यूजीसी नेट परीक्षाओं में कथित अनियमितता को लेकर खड़े हुए विवाद के बीच भविष्य में पेपर लीक की घटनाओं को रोकने के लिए एक बड़ा कदम उठाया है। जी हां, केंद्र सरकार ने पेपर लीक को लेकर एक नया कानून बनाया है। क्या है वो कानून और इसमें सजा का क्या प्रावधान है, चलिए आपको बताते हैं विस्तार से। केंद्र की मोदी सरकार ने देश भर में आयोजित होने वाले प्रतियोगी और सामान्य प्रवेश परीक्षाओं में फर्जीवाड़े को रोकने के लिए बड़ा फैसला लिया है। बता दें कि इस साल फरवरी में संसद से यह कानून पारित हुआ था, जो 21 जून यानी बीते दिन से लागू हो गया है। इस कानून के तहत सार्वजनिक परीक्षाओं में होने वाले धोखाधड़ी पर लगाम लगेगी। अब आपको इस कानून में सजा के प्रावधान के बारे में भी बता देते हैं। पेपर लीक में कम से कम 3 से 5 साल की कैद की सजा का प्रावधान है और पेपर लीक गिरोह में शामिल लोगों को 5 से 10 साल की कैद और कम से कम 1 करोड़ रुपए के जुर्माने का प्रावधान है। यदि कोई व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह कोई संगठित अपराध करता है जिसमें परीक्षा आयोजित करने वाली संस्था, सेवा प्रदाता या कोई अन्य संस्थान शामिल है, तो उन्हें कम से कम 5 साल की कैद की सजा दी जाएगी, जिसे 10 साल तक बढ़ाया जा सकता है और ये अपराध गैर जमानती है। कानून कहता है कि जुर्माना 1 करोड़ रुपए से कम नहीं होगा। किसी संस्थान के संगठित पेपर लीक अपराध में शामिल पाए जाने पर उसकी संपत्ति कुर्क करने और जब्त करने का भी प्रावधान कानून में है और परीक्षा की लागत भी उस संस्थान से वसूली जाएगी। जाहिर है, देश में काफी समय से पेपर लीक का मुद्दा गरमाया हुआ है और इस साल पेपर लीक के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, लेकिन सरकार पेपर लीक करने वाले माफियाओं पर नकेल नहीं कस पा रही है, जिसके चलते दिन पर दिन ये आंकड़ा बढ़ता जा रहा है और छात्र अपना भविष्य बनाने के बजाय अपने हक की लड़ाई के लिए अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं। हालांकि सरकार नया कानून तो लेकर आई है, अब ये कानून कितना कारगर साबित होगा और पेपर लीक पर कितनी लगाम लग पाती है, ये तो आने वाले वक्त में ही पता चल सकेगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए बनी रहिए CNEWS BHARAT के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।